चीन से तनाव के बीच अमेरिका ने ताइवान को करीब 1.1 बिलियन डॉलर के हथियार बेचने को मंजूरी दे दी है। अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन के मुताबिक इन हथियारों में 60 एंटी-शिप मिसाइल और 100 हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें भी शामिल हैं। अमेरिका ने इस पैकेज की घोषणा पिछले महीने अमेरिकी प्रतिनिधि सभा की अध्यक्ष शीर्ष अधिकारी नैंसी पेलोसी की ताइपे यात्रा के बाद चीन के आक्रामक रवैये को देखते हुए की थी। इस पैकेज को चीन के ताइवान स्ट्रेट में आक्रामक सैन्य अभ्यास और हमले की धमकी के बाद मंजूरी दी गई है। पेंटागन की रक्षा सुरक्षा सहयोग एजेंसी यानी कि डीएससीए ने बताया कि इस बिक्री में साइडविंडर मिसाइलें शामिल हैं, जिनका उपयोग हवा से हवा और सतह पर हमले के मिशन के लिए किया जा सकता है। इनमें से कुछ पिचासी दशमलव छह मिलियन डॉलर की लागत से हारपून एंटीशिप मिसाइलों की लागत करीब 355 मिलियन डॉलर और ताइवान के निगरानी रडार कार्यक्रम के लिए छह सौ पैंसठ दशमलव चार मिलियन डॉलर के सैन्य उपकरण शामिल हैं। दरअसल अमेरिकी सीनेट की स्पीकर नैंसी पेलोसी की ताइवान यात्रा को लेकर चीन बौखला गया था। चीन ने ताइवान की सीमा के पास युद्धाभ्यास का ऐलान कर दिया था। यही नहीं, चीन ने अगले दिन से ही ताइवान की सीमा पर युद्धाभ्यास शुरू कर दिया था। अभी भी चीन ताइवान के बीच तनाव का माहौल है और कभी भी युद्ध शुरू होने की आशंका बनी रहती है। इस खतरे के बीच अमेरिका की यह मदद ताइवान के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। ताइवान को चीन अपना क्षेत्र मानता है, जबकि ताइवान खुद को स्वतंत्र देश बताता है। उधर अमेरिका के ताइवान के साथ आधिकारिक रूप से राजनयिक संबंध नहीं है। वह चीन की वन पॉलिसी का समर्थन करता है, लेकिन अमेरिका ताइवान रिलेशंस एक्ट के तहत उसे हथियार बेचता है। इस कानून में कहा गया है कि अमेरिका ताइवान की आत्मरक्षा के लिए जरूरी मदद देगा। ऐसे में चीन नैंसी पेलोसी के ताइवान दौरे को सीधे तौर पर वन चाइना पॉलिसी को चुनौती के तौर पर देख रहा है। ताइवान ने भी युद्ध जैसी स्थिति से निपटने के लिए जरूरी कदम उठाने शुरू कर दिए। इस समय ताइवान को अमेरिका का सीधा साथ मिल रहा है। यही वजह है कि ताइवान भी चीन को किसी भी स्थिति से निपटने की धमकी दे रहा है। इतना ही नहीं, पिछले साल अक्टूबर में अमेरिकी राष्ट्रपति जो Biden ने कहा था कि अगर चीन ताइवान पर हमला करता है तो अमेरिका ताइवान की रक्षा करेगा। ताइवान को हथियारों की बिक्री को मंजूरी से साफ हो गया है कि Biden प्रशासन उसके समर्थन में खड़ा है।
फिलहाल ताइपे चीन के आक्रामक रवैये से भारी दबाव में है। तो आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल चैनल और देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.